Good morning student, this is Nandita Singh from LOKMANYA TILAK SCHOOL. I am going to explain you chapter 16 of English language. The chapter name is Figures of Speech. इसका फर्स्ट पार्ट मैंने कल आपको पढ़ाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कुछ इंपॉर्टेंट फिगर्स ऑफ स्पीच के बारे में, सिमली के बारे में, पर्सोनिफिकेशन के बारे में, मेटाफर तक पढ़ाया था। आज ऑलिटरेशन तक ऑलिटरेशन पढ़ा करके मैं चैप्टर कंप्लीट करूँगी। सिमली के बारे में मैंने आपको बताया था कि जब A simile is a figure of speech that directly compares two different things. The simile is usually in a phrase that begins with the words as or like. दो डिफरेंट चीज़ों में कंपैरिजन होता है तो सिमली का यूज़ किया जाता है। सिमली की क्वालिटी ये होती है कि जब दो चीज़ों में कंपैरिजन होता है तो इसमें एज और लाइक का यूज़ किया जाता है। इनमें जितनी भी ये फिगर्स ऑफ स्पीच, इन सब की डेफिनेशन आपको कॉपी में लिखनी है और उसको लर्न करना है। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितने भी डेफिनेशंस हैं, सिमली, पर्सोनिफिकेशन, मेटाफर, अलिटरेशन, ये सब की डेफिनेशन आपको लिखनी है कॉपी में और लर्न करनी है। तो सिमली के, यस बोलिए
मैम वो फोर जितनी डिक्टेशन है फोर है उसकी पूरी लिखनी है।
बेटा, चारों की डेफिनेशन आपको लिखनी है। सिमिली, पर्सोनिफिकेशन, मेटाफर और ऑलिटरेशन। डेफिनेशन ये है आपका जो ब्लू बॉक्स में दिया है, ये है डेफिनेशन, सिर्फ यही लिखना है, ठीक है। यस, कॉपी में लिखनी है। तो सिमिली एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें दो डिफरेंट चीज़ों के बीच में कंपैरिजन होता है और यहाँ पर एज और लाइक का यूज़ किया जाता है। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था कल, पहले हम एक्सरसाइज जो कि मैंने कल आपको नहीं शो की थी, इसको देख लीजिए। इसको आपको कॉपी में, सारी एक्सरसाइज कॉपी में करनी पड़ेगी। यहाँ पर देखिए दिया है सिमली से रिलेटेड एक्सरसाइज है, think and write the meaning of each of the simile below. यहाँ पर जितने सिमलीज दिए हैं इसका मीनिंग लिखना है आपको, जो एक्चुअली मीनिंग होता है इसका। तो ये आप कॉपी में कर लीजिएगा, जैसे वर्ड मीनिंग लिखते हैं वैसे ही इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। ये सारी वर्ड मीन, इसकी मीनिंग्स दी हैं, मैंने लिख दिया, इसको कॉपी में कर लीजिएगा। फिर मैंने आपको पर्सोनिफिकेशन के बारे में पढ़ाया था। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? मानवीकरण जिसे हम हिंदी में कहते हैं, और सिमिली को उपमा अलंकार कहते हैं। तो पर्सोनिफिकेशन वहाँ वो चीज़ होता है, is a figure, personification is a figure of speech in which a thing, an idea और an animal is given human attributes. The non human objects are portrayed in such a manner that we feel they have a, they have an ability to act like human beings.
पर्सोनिफिकेशन को हम कहते हैं मानवीकरण। ये एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें किसी भी चीज़, किसी भी थिंग या आइडिया या एनिमल को ऐसे शो, ऐसे पोर्ट्रेट किया जाता है, ऐसे शो ऑफ किया जाता है कि जैसे वो कोई ह्यूमन बीइंग है। मीन्स उसकी एक्टिविटीज़ को ह्यूमन एक्टिविटीज़ की तरह शो किया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर एग्जांपल दिया है, my alarm clock yells at me every morning. Yells means होता है चिल्लाना। तो यहाँ पर देखिए थिंग्स को alarm clock non living thing है, लेकिन यहाँ पर इसको लिविंग थिंग यानी कि ह्यूमन की तरह इसको शो ऑफ किया गया है। ये बी एक्सरसाइज आपका होमवर्क है, इसको कैसे करना है मैं बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप मेटाफर में देखेंगे, मेटाफर की देखिए यहाँ पर मीनिंग मैंने लिखी है, Jatin is a class clown. यहाँ पर सब्जेक्ट के साथ उसका मेटाफर का मीनिंग लिखना है। तो यहाँ पर जैसे मैंने इसको लिखा है वैसे ही आपको इसको पर्सोनिफिकेशन को लिखना है। जैसे the feathers danced in the wind, सब कॉपी में करनी है सारी एक्सरसाइजेस, आप बुक में नहीं कर पाएंगे, इतना स्पेस नहीं है। The feathers danced in the wind, feathers dance तो नहीं कर सकते, नॉन लिविंग है, तो डांस का मीन यहाँ पर क्या है, मूविंग इन द विंड। इसी तरीके से the feathers are, the feathers moved in the wind, ऐसे करके आपको इसका मीनिंग लिखना है सारे सेंटेंसेस का। कर लीजिएगा, नहीं आएगा तो मैं बता दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका topic metaphor. Metaphor is a word और phrase use to compare two unlike objects, ideas, thoughts or feeling to provide a clearer description. Metaphor भी सिमिलर, सिमिली के तरह दो, uh, two, uh, unlike objects, unlike objects यानी कि टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, आइडियाज और थॉट्स को आपस में कंपेयर करता है। और सिमिली और मेटाफर में डिफरेंस ये होता है, सिमिली में हम एज और लाइक का यूज़ करते हैं, लेकिन मेटाफर में हम एज और लाइक का यूज़ किए बिना कंपैरिजन करते हैं। जैसे यहाँ पर दिया है ऑल द वर्ड्स स्टेज, यहाँ पर देखिए एज और लाइक का यूज़ नहीं किया गया। यहाँ पर दिया भी है नोट में, we do not use like और as to develop a comparison in a metaphor. तो दोनों की पहचान यही होती है, दोनों में डिफरेंस यही होता है कि उसमें लाइक और एज लगता है, मेटाफर में कंपैरिजन के लिए लाइक और एज नहीं लगता है। देखिए यहाँ पर एक एक्सरसाइज है, इसको कॉपी में करिएगा। पहले एक सेंटेंस उतारिएगा, Jatin is the class clown. यहाँ पर मैंने लिखा है, अगर रीडेबल नहीं हो तो मैं एक बार पढ़ देती हूँ सारी एक्सरसाइजेज, आपको जो नहीं समझ में आएगा आप उसको वीडियो देख करके फॉलो कर सकते हैं। Jatin is the class clone, Jatin is a wiseacre, ठीक है। क्लास क्लोन का मीनिंग यहाँ पर दिया गया wiseacre. Books are key to the imagination.
Books open doors in our mind for imagination. Ideas are wings. Ideas could develop into something big. His legs were wax. His legs could not support him. He is a shining star. He is very smart and bright among all. The calm lake was a mirror. The lake water is still and reflective as a mirror. The classroom was a zoo. The classroom was crazy and wild. Your brain is a computer. Your brain is a, is very very fast. The thunder was a mighty lion. The thunder was too loud. The car was a furnace in the sun. The car heated up in the sun. ये है आपको इसका मीनिंग मेटाफर्स का, इसको आपको कॉपी में लिखना है। नेक्स्ट आज, आज का हमारा टॉपिक है ऑलिट्रेशन। ऑलिट्रेशन मीन्स, जिसे हम कहते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार। Alliteration means letters of alphabets. Alliteration happens when words that start with the same sound are used close together in a phrase or sentence. The sound is usually a consonant and the words don't have to, uh, always be right next to another. क्या होता है ऑलिट्रेशन में? यहाँ पर लेटर्स ऑफ अल्फाबेट्स, अल्फाबेट्स में जो लेटर्स होते हैं वो रिपीट होते हैं, तो यहाँ पर रिपीटिंग को, अ, हम एलिट्रेशन कहते हैं। Alliteration happens when words that start with the same sound, जो कि सेम साउंड से स्टार्ट होते हैं और फ्रेज और सेंटेंसेस से मिलकर के बने होते हैं। The sound is usually a consonant, जो साउंड होता है वो कॉन्सोनेंट होता है। The words don't have always be right next to one another, और वो एक लेटर के बगल में दूसरा लेटर नहीं होता है जो सेम होता है। देखिए यहाँ पर दिया है ऑलिट्रेशन मीन्स बेसिकली ये होता है कि जब किसी एक लेटर की बार बार, अ, रिपीटेशन हो तो ऑलिट्रेशन होता है। जैसे, जैसे कि यहाँ पर दिया है for example come and clean your cupboard, यहाँ पर देखिए कितनी बार सी आया है, कम क्लीन कबर्ड। अगर हम बेसिकली देखें तो सी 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 यहाँ पर तीन बार आया है, हाँ, तो ये हो जाएगा आपका alliteration. He is a careless chairperson, careless में भी सी है और चेयरपर्सन में भी सी है। तो जब एक लेटर का ज़्यादा रिपीटेशन होता है तो वहाँ पर ऑलिट्रेशन होता है, ऑलिट्रेशन फिगर्स ऑफ स्पीच होती है। In the above sentences C is used many times, it shows alliteration. जो ये दोनों एग्जाम्पल हैं इसमें सी का बार बार यूज किया गया है, इसीलिए ये ऑलिट्रेशन का एग्जाम्पल है। अब हम आएंगे एक्सरसाइजेस पर।
यहाँ पर ई एक्सरसाइज है, देखिए underline the letters in each sentence below that contribute to the creation of alliteration. Alliteration से रिलेटेड यहाँ पर सेंटेंसेस है, इसमें सिर्फ अंडरलाइन करना है जो लेटर एक से ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं। देखिए यहाँ पर पी रिपीट हुआ है, फिर नेक्स्ट वाले में सी रिपीट हुआ है, फिर थर्ड वाले में एस रिपीट हुआ है, फिर फोर्थ वाले में एच रिपीट हुआ है। यहाँ पर एस अलग है, एस एच अलग है। जब हम उसका साउंड करते हैं तो सा और शा में फर्क आता है। जैसे कि she shells, ये दोनों शा से बना है, सेल सी सी ये सब सा से बना है। तो दोनों में जो प्रोनाउंसिएशन होता है दोनों में फर्क है। तो ये अलग-अलग तरीके से अंडरलाइन है, दो लेटर्स का रिपीटेशन हुआ है। यहाँ पर देखिए एच का हुआ है, फिफ्थ वाले में जी का हुआ है, सिक्स्थ वाले में बी का हुआ है, सेवेंथ वाले में पी का हुआ है, एट्थ वाले में एस का हुआ है, नाइन्थ में एल का है और टेंथ में एच का है। यहाँ बेसिकली आपने ये एक चीज़ देखी कि कॉन्सोनेंट्स का ही रिपीटेशन होता है ऑलिट्रेशन में, वॉवेल्स का नहीं होता है। नेक्स्ट एक्सरसाइज है एफ, इसको मैंने कट करा दिया है। जो इम्पोर्टेंट है, यस बेटा ये एक्सरसाइज आप कॉपी में मत करिए, ई एक्सरसाइज कॉपी में मत करिएगा, इसको बुक में कर लीजिए।
करना है।
जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो मैं कॉपी में करा रही हूँ। यहाँ पर इस चैप्टर से रिलेटेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपकी एक्सरसाइज है जी, जो बेसिकली आता है फिगर ऑफ स्पीच में। बेसिकली मीनिंग वगैरह उतनी नहीं आए, आएगी आपका। ये यहाँ पर जैसे कि आइडेंटिफाई करना कि कौन सा मेटाफर है, कौन सिमली है, ये आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जी एक्सरसाइज, ठीक है। इसको आप कॉपी में करिएगा, हालाँकि इसमें लिख सकते हैं लेकिन आप इसको कॉपी में करिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। इसमें सेंटेंस दिए हैं, इसको आपको रिकॉग्नाइज करना है कि कौन सी सेंटेंस सिमली है, कौन मेटाफर है। देखिए मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको, आपको समझने में आसानी होगी। Life is as tedious as a twice told tale. यहाँ पर देखिए एज का आपको रिकॉग्नाइज करने के लिए, पहचानने के लिए क्या है, एज है, तो यहाँ पर सिमली हो गया। सिमली के पहचान क्या है कि वहां पर एज या लाइक लगा होता है, ठीक है, कंपैरिजन के लिए। नेक्स्ट है the righteous shall flourish as the palm tree, यहाँ पर भी एज लगा है, ठीक है, तो यहाँ पर भी सिमली हो जाएगा। The wind hold in the night, यहाँ पर एज नहीं है, लाइक नहीं है, और विंड को क्या बताया जा रहा है कि होल्ड इन द नाइट, शोर मचा रहा है, दहाड़ रहा है, ऐसी आवाजें को होल्ड कहते हैं। तो विंड को as a person, as a human being उसको शो ऑफ किया जा रहा है।
तो ये हो जाएगा हमारा personification. The camel is the ship of the desert, यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है लेकिन एज नहीं लगा, ये हो जाएगा आपका metaphor. Variety is the spice of life, ये भी मेटाफर हो जाएगा। Death lays his icy hands on kings, death non living है, कोई लिविंग थिंग नहीं है, लेकिन यहाँ पर उसको लिविंग ह्यूमन बीइंग बता, बना करके यहाँ पर शो किया जा रहा है, इसलिए ये हो जाएगा हमारा पर्सोनिफिकेशन। नेक्स्ट है the stars dance playfully in the moonlit sky, यहाँ पर भी स्टार्स डांस तो करते नहीं है, तो ये भी आपका पर्सोनिफिकेशन हो जाएगा। Laughter is the music of the soul, यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है लेकिन एज और लाइक नहीं है, इसलिए ये हो जाएगा metaphor. He is as funny as a barrel of monkeys, as आया है इसका मतलब ये सिमिली हो जाएगा। The phone awaken with a mighty ring, ये हो जाएगा। फोन क्या कर रहा है, अवेकन कर रहा है माइटी रिंग को, तो ये भी पर्सोनिफिकेशन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट एक्सरसाइज आएगी हमारी, इसको एक्सरसाइज को जी को कॉपी में करिएगा। एच एक्सरसाइज आएगी, इसको बुक में करिएगा। यहाँ पर ऑलिटरेटिव फ्रेज लिखना है। ऑलिटरेटिव यानी कि जैसे कि यहाँ पर जो वर्ड्स दिए हैं, देखिए डॉग, पिकॉक, लैम्प, इसी के फर्स्ट लेटर से रिलेटेड यहाँ पर उसके एडजेक्टिव लिखने हैं। ठीक है, यानी डी है, डॉग है तो डी से ही हमें लिखना है डर्टी। इसको आप बुक में कर लीजिएगा, वैसे ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको आप बुक में कर सकते हैं, ये एज अ फिलअप है। अब देखिए यहाँ पर जो साउंड आ रहा है डी का डी से बना है, पी का पी से बना है, पिकॉक है तो हमको पी से ही एडजेक्टिव बनाना है। ठीक है, इसको आप बुक में करिएगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी आई, इसको भी आप बुक में कर लीजिए। Circle the simile in each sentence, यहाँ पर सिमिली को सर्कल करना है, इसको आप बुक में करिएगा। नेक्स्ट है जे एक्सरसाइज, इसको मैंने कट करा दिया जे के। ठीक है, चलिए ये सारी एक्सरसाइजेस आप अपनी बुक और कॉपीज में कंप्लीट कर लीजिएगा। Complete all your work and you can ask if any problem you have. I am going to end this class. Good day.